हेलो दोस्तों, मैं हूं Akash Deep Verma, Hindi voice YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता के ऊपर कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारा पहला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? इसमें हमारा पहला ऑप्शन है ए मिस्र की सभ्यता से, बी मेसोपोटामिया की सभ्यता से, सी चीन की सभ्यता से और डी है ग्रीक की सभ्यता से। तो इसमें हमारा सही ऑप्शन है सी चीन की सभ्यता से, क्योंकि मिस्र की सभ्यता से हमें व्यापार के साक्ष्य मिले हैं, मेसोपोटामिया की सभ्यता से भी हमें व्यापार के साक्ष्य मिले हैं, सिंधु घाटी सभ्यता से यहाँ व्यापार होता था और ग्रीक की सभ्यता से भी यही साक्ष्य हमें मिले हैं। फिर देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो हमारा पहला ऑप्शन है ए सुतकोतड़ा, फिर बी वणावली, सी मांडा और डी कालीबंगा। तो इसमें हमारा सही आंसर है ए सुतकोतड़ा। सुतकोतड़ा से हमें घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं और सुतकोतड़ा से और भी हमें कुछ सामान प्राप्त हुए हैं, जैसे कि बर्तन में शवाधान, तराजू के पड़ला। और सुतकोतड़ा का खोज हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में। इसके खोजकर्ता थे जगपति जोशी, जिला कच्छ गुजरात में इसका खोज हुआ था, सरस्वती नदी के तट पर। फिर हमारा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण के रूप से किया गया था? तो इसमें हमारा ऑप्शन है ए सेलखड़ी, बी कांसा और सी लोहा। देखिए इसमें लोहा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि हड़प्पा काल के लोग लोहे के बारे में जानते ही नहीं थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग लोहे से अपरिचित थे, तो लोहा तो हो ही नहीं सकता। तो इसमें हमारा सही ऑप्शन है ए सेलखड़ी। हड़प्पा कालीन जो मुद्राओं का निर्माण हुआ था वह सेलखड़ी से बने हुए थे। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुआ हुई थी? पहला ऑप्शन है हमारा ए 1935, बी 1942, सी 1901 और डी है 1921। तो इसका हमारा सही ऑप्शन है डी 1921। 1921 में हड़प्पा का खोज हुआ था और इसके खोजकर्ता थे सर जॉन मॉर्सन। रावी नदी के तट पर इसका खोज हुआ था 1921 में, रावी नदी के तट पर 1921 में सर जॉन मॉर्सन के नेतृत्व में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार था? ए है वर्गाकार, बी आयताकार, सी त्रिभुजाकार और डी गोलाकार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है सी त्रिभुजाकार। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार त्रिभुजाकार था। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां थी ए चौड़ी और सीधी, बी तंग और मैली, सी फिसलन वाली, डी तंग और टेढ़ी। तो इसका सही आंसर है ए चौड़ी व सीधी। सिंधु घाटी सभ्यता की सड़क चौड़ी व सीधी थी। इसका जो घर बना था और शहर बना था पूरा वेल डिजाइन से तैयार हुआ था। हर शहर आगे जाकर एक चौराहे पर मिलता था। तो इसका सही आंसर है चौड़ी व सीधी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा के खंडहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? देखिए इसमें ऑप्शन है ए रावी नदी के तट पर, बी झेलम नदी के तट पर, सी व्यास नदी के तट पर और डी है सतलज नदी के तट पर। तो इसका सही आंसर है ए रावी नदी के तट पर। हड़प्पा के खंडहर रावी नदी के तट पर पाए जाते हैं। ज़्यादातर खंडहर रावी नदी के तट पर पाए जाते हैं क्योंकि हड़प्पा सभ्यता रावी नदी के तट पर बसा हुआ है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मोहनजोदड़ो का अर्थ है ए समृद्ध समाज साम्राज्य, बी व्यापारियों का गढ़, सी देवताओं का नगर, डी मृतकों का टीला। तो इसका सही आंसर है मोहनजोदड़ो का अर्थ है मृतकों का टीला। देखिए मोहनजोदड़ो का खोज हुआ था 1922 में। 1922 में मोहनजोदड़ो का खोज हुआ था और इसका अन्य नाम भी है, इसे दुर्ग का टीला या स्तूप टीला भी कहा जाता है। सिंधु नदी के तट पर 1922 में मोहनजोदड़ो का खोज हुआ था। इसे मोहनजोदड़ो का अर्थ है मृतकों का टीला या इसे दुर्ग का टीला या स्तूप का टीला भी कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कालीबंगा का अर्थ है ए काले रंग की झोपड़ियाँ, बी काले रंग की चूड़ियाँ, सी काली गाय, डी काला साम्राज्य। तो इसका सही आंसर है बी काले रंग की चूड़ियाँ। कालीबंगा का अर्थ है काले रंग की चूड़ियाँ। देखिए कालीबंगा का खोज हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। उन्नीस सौ इक्यावन में कालीबंगा का खोज हुआ था। इसके खोज का श्रेय तीन लोगों को दिया जाता है। पहला है अमलानंद लाल, दूसरा है ब्रजवासी घोष, तीसरा है बीके थापड़। और घग्गर नदी के तट पर कालीबंगा का खोज हुआ था। यहाँ से और भी कुछ सामान प्राप्त हुए हैं जैसे कि जुते हुए खेत, लकड़ी की नालियाँ, हवन कुंड, ईंटों के चबूतरे और काले रंग की चूड़ियाँ, जिसके कारण कालीबंगा को इसका उपाधि भी दिया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। देखिए सूची एक में स्थानों के नाम दिए गए हैं और सूची दो में नदी के नाम दिए गए हैं, मतलब हमें स्थानों के नाम को नदी के नाम से कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले देखते हैं हड़प्पा। देखिए हड़प्पा हमें हड़प्पा रावी नदी के तट पर बसा हुआ है। उसके बाद देखते हैं मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है। फिर तीसरा ऑप्शन है हमारा लोथल, लोथल तो भोगवा नदी के तट पर बसा हुआ है। और चौथा है कालीबंगा, कालीबंगा घग्गर नदी के तट पर बसा हुआ है। देखिए इसमें सभी तो ऑप्शन सीधा सीधे में है, लेकिन आपको कुछ आगे पीछे भी दिया जा सकता है। एक चीज़ और बता दें कि कौन सा स्थान किस सन में खोजा गया है। देखिए हड़प्पा का खोज हुआ था 1921 में। उसके बाद है मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो का खोज हुआ था 1922 में। फिर तीसरा है हमारा लोथल, लोथल का खोज हुआ था 1955 में। फिर लास्ट है कालीबंगा, कालीबंगा का खोज हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। हड़प्पा रावी नदी के तट पर बसा हुआ है, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है और लोथल भोगवा नदी के तट पर बसा हुआ है, कालीबंगा घग्गर नदी के तट पर बसा हुआ है। तो ये था हमारा 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सिंधु घाटी सभ्यता के ऊपर।